देखिए, सबसे पहले मजदूर दिवस पे मैं सारे मजदूर भाइयों को बधाई देना चाहूँगा। आपका जो सवाल है यहाँ पे ठीक है, मजदूर लोग ज़्यादा पैनिक हैं, उनकी संख्या ज़्यादा है, लेकिन कुछ ऐसे नागरिक भी हैं जो किसी न किसी रीजन से फंस गए हैं। तो दुविधा की इस घड़ी में, विपदा की इस घड़ी में कभी भी विभेद नहीं किया जाता है कि उसका डेजिग्नेशन, उसका कार्य क्या है। प्रॉब्लम सबके लिए है। अगर आप किसी एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचा रहे हो तो ये सबके लिए होना चाहिए। मेरे पास भी बहुत सारी कॉल्स आ रही हैं बॉम्बे वगैरह से, और वहां सरकार ने अब ये निर्णय भी लिया है। देखिए, इसका इंपैक्ट क्या होगा। आपने अभी जैसे बोला कि भाई सिक्के का दूसरा पहलू, मैं मानता हूं इंफेक्शन होने का डर है, लेकिन इसको मैनेज किया जा सकता है। इससे ज्यादा जरूरी है कि हजारों की संख्या में फंसे हुए लोगों को घर पहुंचाया जाए।
जी, व्यवस्था को दुरुस्त करके इस पर विचार किया जा सकता है कि मिश्रा जी मैं जी आपका आपका सवाल आ गया और हम स्थितियों को समझ रहे हैं। जी AK mishra जी, आ, मैं भी इस बात का पक्षधर हूं कि व्यवस्थाएं ऐसी होनी चाहिए। बहुत सारे ऐसे लोग जो जेन्युइनली फंसे हुए हैं, बहुत सारे ऐसे ऐसे लोग जो कि मुश्किल हालात में, आपने देखा कि कल ऋषि कपूर के देहांत के बाद में उनकी बेटी दिल्ली से वापस नहीं जा सकी, हालांकि उनको विशेष परमिशन मिल गई थी, लेकिन ऐसे आम लोगों के साथ में न जाने कितनी इस किस्म की दिक्कतें आ रही होंगी। तो फिर सरकार इस पर सोच नहीं पा रही है, ये सरकार स्टेप बाय स्टेप करना चाहती, क्या लगता है आपको?
नहीं, देखिए, मैं ये समझता हूं कि जब पेंडेमिक या ऐसी कोई महामारी आती है तो इमीडिएटली हर चीज जो जैसे है वैसे ही स्टॉप हो जाता है।
जी।
सरकार को भी हम दोष नहीं देंगे क्योंकि इतनी तेजी से ये सब चीजें हुआ। सरकार शायद ये सोच रही है कि प्रिकॉशन लेते हुए, यानी जान भी तो लोगों की बचानी है ना, ऐसा तो है नहीं कि किसी को घर भेज, भेजने के चक्कर में हम उसको इन्फेक्टेड कर दें।
जी। जी।
तो मैनेज्ड तरीके से सरकार ने इसको निकालने के लिए कोशिश अब जारी कर दी है। लगभग हर जगह से मुझे खबर आ रही है कि मैनेज्ड तरीके से लोगों को बाहर निकाला जाएगा, बस और ट्रेन से, स्पेसिफिक ट्रेन और बसेस जो है चलाई जाएंगी। इसका एक बेनिफिट देखिए, जैसे बॉम्बे हो गया, प्रवासी लोग वहां पे बहुत हैं, लगभग एक करोड़ लोग होंगे।
जी।
अगर काम नहीं है हाथ में तो मजदूर का वहां रुकने का कोई मतलब नहीं, तो उनकी कॉस्ट होती है, उनको सुविधाएं देने में भी सरकार की हालत खराब हो जाती है।
जी।
वही मजदूर अगर वहां से निकल के सही समय पे अपने घर पे पहुंच जाए तो उसके यहाँ घर पे खेती किसानी करके काम दूसरा अवेलेबल होता है, और ज्यादा दिनों तक उसको खाने पीने की जो बेसिक चीजें हैं वो इकोनॉमिक बर्डन दोनों तरफ से हटता है, गवर्नमेंट के ऊपर से भी हटता है और मजदूरों के ऊपर से भी हटता है।
जी। जी। और आम लोगों के ऊपर से भी हटता है। एक और कॉलर अलीगढ़ से हमारे साथ में प्रबोध जी इस वक्त जो कैसे होंगे, जिस पॉइंट को रखा है AK mishra जी ने कि अगर वो मजदूर महाराष्ट्र से अपने घर पहुंचे, खाने पीने की समस्या नहीं होगी, अपना काम खेतीबाड़ी का या छोटा मोटा जो गांव के स्तर पर करते हैं वो करते रहेंगे, आर्थिक व्यवस्था जो है उनकी भी घर की ठीक रहेगी। तो कैसे होंगे, जिस पॉइंट को रखा है AK mishra जी ने कि अगर वो मजदूर महाराष्ट्र से अपने घर पहुंचे, खाने पीने की समस्या नहीं होगी, अपना काम खेतीबाड़ी का या छोटा मोटा जो गांव के स्तर पर करते हैं वो करते रहेंगे, आर्थिक व्यवस्था जो है उनकी भी घर की ठीक रहेगी।
जी, मेरे दोस्त AK mishra ने बड़ी सही बात कही है।
आ, मगर जिस महाराष्ट्र का जिक्र अभी AK mishra जी कर रहे थे, जहां पर सबसे ज्यादा मजदूर फंसे हुए, वहीं से एक मजदूर का एक, एक शख्स का सवाल है। आ, जी अपनी बात आप रखें सर।
नमस्ते सर, मैं महाराष्ट्र से दादा उबाले बात कर रहा हूँ।
जी बताएं।
महाराष्ट्र के अहमदनगर जिले में मेरे एरिया में बहुत लोग हैं, उनको उनके गांव उत्तर प्रदेश में जाना है, लेकिन उनको कोई भी मदद नहीं मिल रही है। मैं उनको मदद मिलने की उम्मीद राज्य सरकार से चाहता हूँ सर।
नहीं, नहीं, तो आपको लगता है कि वहां पर उनको मुश्किलें ज्यादा आ रही हैं, खाने पीने की अव्यवस्था है, राशन नहीं मिल पा रहा, खाने पीने की चीजें नहीं मिल पा रही हैं?
सर उनको, उनको बहुत मुश्किल आ रही है सर, उनको कोई भी मदद नहीं मिल रही है।
ठीक है, AK mishra जी, ये स्थिति जो है कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए, मैं बताऊं, मेरा खुद गांव जो है वो उत्तर प्रदेश में भदोही है, काशी प्रयाग मध्य में।
जी
मेरे गांव के भी बहुत से लोग हैं और फोन आ रहे हैं। आज के डेट में मैं सरकार को दोष नहीं दूंगा, क्योंकि जब एक तरफ जान जा रही थी तो सरकार का डेफिनेटली पहली प्रायोरिटी होती थी हॉस्पिटल और मेडिकल की फैसिलिटी को लेके।
जी बिल्कुल
अब ये देखिए, जब पेंडेमिक आता है ना तो एक होता है डायरेक्ट इंपैक्ट, तो पहले डायरेक्ट इंपैक्ट को सरकार ने मैनेज किया और बहुत अच्छे तरीके से कर रही है। इनडायरेक्ट, सेकेंडरी और टर्शरी लेवल में जो प्रॉब्लम्स होते हैं वो ये प्रॉब्लम। अब पहली ट्रांसपोर्टेशन की, thanks God मैं बोलूंगा कि आज IT sector का, जिसमें कि हम पॉइनियर है, अगर किया जाए तो बहुत आसानी से मैनेज हो सकता है। आप ये देखिए, एक ऐप सरकार दो तीन दिन में बनवा सकती है, जैसे कोविड के लिए बोला, सब लोग अपने पे डाउनलोड कर ले। इसी तरीके से उसी ऐप में ट्रांसपोर्ट एजेंसी, जो बहुत सारी ट्रांसपोर्ट एजेंसी है, प्राइवेट बसें चलाती हैं, गवर्नमेंट के हैं, वो लोग भी टाई अप कर ले। इससे उनको पता चलेगा कि किस एरिया में पब्लिक की कितनी डेंसिटी है और वो कहां जाने वाले हैं। उनसे फॉर्म भरवाइए जो लोग माइग्रेट करना चाहते हैं। अकॉर्डिंगली ऑटोमेटिकली बस ड्राइवर या जो बस का ओनर है, जो ट्रांसपोर्ट ओनर है, वो सेलेक्ट करके उसको यस करे, वहां पे बस वहां पे जाए और सारी सुविधाओं का, सारे नियमों का पालन करते हुए बसेस वगैरह को मूव किया जाए। तो ये बहुत आसान भी है। मुझे लगता है सरकार ने इस तरफ जब सोचा है, इतना सफिशिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर है कि हम सबको मूव करा सकते हैं।
ठीक है, और इसीलिए आप AK mishra जी, अलग अलग तरह की समस्याएं, अलग अलग तरह की मुश्किलें लोगों के जरिए सवालों के माध्यम से इस वक्त आ रही हैं। ज़ाहिर तौर पर ये सारी मुश्किलें, समस्याएं तो प्रशासन, पुलिस, स्वास्थ्य विभाग और सरकार तक भी पहुंच रही होंगी, क्योंकि हम लोग रोजाना इस किस्म के कार्यक्रम करते हैं या उनकी अपनी जो टीम होगी उनके भी माध्यम से। तो इस पर अब सरकार का जो प्लान है या आप लोग जो इनपुट दे रहे हैं उसके आधार पर उम्मीद अब करें कि चीजें बेहतर होने की दिशा में जाएंगी?
देखिए, बिल्कुल उम्मीद किया जाना चाहिए। मैं आपको बताऊं, सरकार को पता रहता है, पता ये रहता है, अगर पता नहीं होता तो आपदा प्रबंधन कानून हमारे यहाँ है ना, कम से कम पचासों साल से है।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो इसका मतलब है कि बहुत पहले से सारे देश की सरकारें जानती हैं कि आपदा के टाइम पे उनके गाइडलाइन क्या होने चाहिए, कैसे करने चाहिए। सवाल ये होता है कि जब इस तरह की आपदा आती है तो बड़ी से बड़ी मशीनरी भी फेल हो जाती है। मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि हमारे पास जो IT के सोर्सेज हैं, जो भी टेक्नोलॉजी है, अभी भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास प्रॉपर रिसोर्सेज हैं, सबको मूव कराया जा सकता है।
एक जगह से मूव करा के उनको अगर उनके नेटिव प्लेस पे, देखिए अगर कोई आदमी प्रोडक्टिव नहीं है, जैसे मान लीजिए उसके पास काम नहीं है, तो वो इकोनॉमी पे वहां बर्डन होता है।
जी।
इससे बेटर है कि वो अपने नेटिव प्लेस पे रहे, वहां बर्डन कम होता है। दूसरी एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताना चाहूंगा कि ऐसे कितने लोग इंडिया में माइग्रेटेड हैं जो अपने घर को छोड़ करके दूसरी जगह गए हुए हैं, वो प्रोडक्टिविटी हो नहीं रही है, तो वो नेशन का भी लॉस है, इंडिविजुअल लॉस भी है, और इकोनॉमी में अब जो नेक्स्ट चैलेंज आएगा वो इन्फ्लेशन का आएगा, जो प्राइस बढ़ने की बात कि चाय अगर मान लीजिए दस रुपए की मिलती, देखिए इसके पहले जब रिसेशन आए थे एक कप कॉफी की जो चाय कॉफी होती थी खत्म करते करते दस पंद्रह मिनट में आठ से दस गुना ज्यादा उसकी जो है प्राइस बढ़ जाती थी।
इन्फ्लेशन का आएगा जाहिर तौर पर,
ये हिस्ट्री है। तो हमें अब नेक्स्ट लेवल पे भी देखना है कि प्राइस इन्फ्लेशन वगैरह ना आए नेक्स्ट लेवल पे।
ठीक है
उसका बेस्ट तरीका है कि लोगों को उनके नेटिव प्लेस पे पहुंचाइए, वहां उनको किराया नहीं देना पड़ेगा। लोग गांव में है तो कम से कम अन्न और सब्जियों की कमी नहीं है। तो कितना बड़ा सपोर्ट गवर्नमेंट को, मशीनरी को और इंडिविजुअल आदमी को होगा।
जी जी। और जाहिर तौर पर अब जो जिस बात का जिक्र है कि मिश्रा जी कर रहे हैं, और खास तौर पर क्योंकि डिप्रेशन के भी शिकार लोग घरों में होकर के, खासतौर पर वो लोग जो कि मुश्किलों में है अपने घर वापस जाना चाह रहे हैं, कई सारे लोग ऐसे जिन्होंने सुसाइड करने की खबरें सामने आई। अपने परिवार में अपने बच्चों में रहेंगे तो रोजी रोटी की समस्या भी वहां उतनी नहीं होगी क्योंकि खेती बाड़ी या दूसरे ऐसे काम है जिसको वो कर सकते हैं, तो एक समस्या डिप्रेशन में भी वो नहीं रहेंगे। लेकिन इसी बीच में बनारस से हमारे साथ में कॉलर संजय फोन लाइन के जरिए जुड़ रहे हैं। जी एक मिश्रा जी, अब आपने इतने सारे कॉलर्स के सवालों को और समस्याओं को, मुश्किलों को आपने सुना, क्या इस स्टेप बाय स्टेप ये भी किया जा सकता है इसमें कि जो लोग सक्षम हैं, जिनकी अपनी गाड़ियां हैं या जो खुद गाड़ी हायर करके सोशल डिस्टेंस को मेंटेन करके एक कार में दो ही लोग बैठे, एक आगे और एक पीछे, और दो तीन लोग अगर फंसे हैं तो खुद से वो पास बनवा करके जिला स्तर पर, डीएम के लेवल पर वो आए और प्रॉपर इस तरीके का भी एक शुरुआत की जा सकती है?
देखिए जब्बार, हर थाने पे, हर लोकल एरिया में, हर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में अगर कोई कैंप लगाया जा सकता है, जो बाहर जाना चाहता है उनको परमिशन दिया जाए। आदमी अपने व्हीकल से निकल सकता है, सक्षम है तो अपने व्हीकल से निकले, अदरवाइज गवर्नमेंट के लिए प्राइवेट बसेज हो, गवर्नमेंट की बसेज हो, हमारे पास जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, ट्रेन हो गया, जैसे भी हो गया, इंटीग्रेटेड वे में इसको ऑर्गेनाइज करके लोगों को निकाला जाना चाहिए।
जी।
दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज मैं आपको बताऊं, आपने एक बहुत अच्छी चीज, साइकोलॉजिकल डिप्रेशन। देखिए आप इमेजिन करिए, एक आदमी को पता चले एक कमरे में एक महीने से बंद है, उसके पैसे खत्म हो गए, कहीं कुछ मिल नहीं रहा है, ऐसे डिप्रेशन, वो आदमी डिप्रेस तो होगा ही। तो जो एक सोशल लाइफ होती है, सोशल लाइफ, देखिए न्यूक्लियर फैमिली का ये यहाँ पे दुष्परिणाम हमें दिख रहा है। पहले गांवों में क्या होता था, दस फैमिली के लोग एक साथ रहते थे तो वहां पे उनका एंटरटेनमेंट हो, होता रहता था, एक दूसरे को लोग ढांढस बढ़ाते रहते थे, आदमी का मोराल हाई रहता था।
मोरल सपोर्ट जी,
ये, ये भी एक देखिए सोशल बिहेवियर की अगर आप बात करेंगे, इंडिविजुअल बिहेवियर की बात करेंगे, अगर लॉकडाउन ज्यादा चल गया तो ये साइकोलॉजिकल डिप्रेशन एक नई समस्या पैदा होगी सरकार के लिए।
और एक नई समस्या होगी जिसकी वजह से और ज्यादा मुश्किलें सामने आ जाएगी, चूंकि वक्त की समय सीमा आए।